प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद नेवर मिस अनादर अपडेट फ्रिक्वेंटली आक्ष्ट कोस्चन्स की चच्चा करेंगे सबसे पहले बात करते हैं मरजर से जुड़ी सवालों की इन में से सबसे पहला सवाल है क्या अब विले के बाद आइडिया वोडाफोन एक कमपनी है इसका जवाब है जी हाँ विले के बाद वोडाफोन इंडिया और आइडिया सेलूलर एक कमपनी बनकर वोडाफोन आइडिया लिमिटेड हो गई है जो भारत की सबसे बड़ी दुरसंचार कमपनी है अब दोनों कमपनी मिलकर ग्राहकों के लिए एक बहतर अनुभा प्रदान करने के लिए करी मेहनत की आसंका जताई है दूसरा सवाल है क्या यह विले मेरे लिए कुछ बदलाव लाएगा इसका जवाब है आप अपने एकाउंट पर अनिंटरिप्टेड सिवाओं का आनंद लेते रहेंगे कुछ भी करने की ज़र्रत नहीं है आपका नंबर नहीं बदलेगा और आप अपने एक्जिस्टिंग सिम कार्ड का उप्योग जारी रख सकते हैं भारत की सबसे बड़ी दुरसंचार कंपणी का हिस्सा बनने का आनंद ले सकते हैं Vodafone Idea Limited बनने वाली नई कंपणी के परिनाम स्वरोग मुझे क्या लाब मिलेगा तो इसका जवाब है आप सब कुछ और अधिक उम्मिद कर सकते हैं एडवांस नेटवर्क कवरेज, ज्यादा वैलियू, ज्यादा एकसाइटमेंट, नई और स्मार्ट टकनीक और अधिक से अधिक टैच पॉइंट तक अपनी पहुंच बना सकते हैं चौथा सवाल है नई कंपणी बनने से क्या मुझे और बुगदान करना होगा इसका जवाब है नहीं, आपकी मोजुदा रिचार्ज या प्लैन वही रहेगा दिलाई से जुड़ी छटी और सबसे ज़्यादा पुछे जाने वाली सवाल है क्या वोड़ाफोन या आइडिया बंद हो रहा है इसका जवाब है जी नहीं वोड़ाफोन या आइडिया दोनों में से कोई कमपणी बंद नहीं हो रही है या एक नई कमपणी वोड़ाफोन आइडिया लिमिटेड के रूप में अपना ओप्रेशन सुरू कर रही है अगर आप idea या Vodafone ग्रहाक हैं तो आस्वस्त रहें कि company दुआरा हर दिन आपको बहतरीन अनुभव प्रदान की जाए अब network से जुड़ी सबसे ज़्यादा पुछे जाने वाले दो सवाल है जिनमें पहला सवाल है अब तो Vodafone और idea एक साथ जुड़ गये हैं तो क्या मुझे बहतर network coverage मिलेगा तो इसका जवाब है भारत की सबसे बड़ी दुरसंचार company के रूप में Vodafone idea limited आपको एक बहतर अन अपने phone screen पर कौन से network देखूंगा तो इसका जवाब है आपके screen पर आज जो network नाम आप देखते हैं वह वही रहेगा किसी भी बदलाव के मामले में आपको company द्वारा सुचित की जाए अब बात करते हैं तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण segment की जो है payments and recharges जिसके अंतरगर तीन सबसे ज़्यादा पुछे जाने वाले सवाल हैं मैं एक idea ग्रहक हूँ क्या मैं Vodafone website या my Vodafone app पर अपने idea number के लिए payments या recharges कर सकता हूँ तो इसका जवाब है अभी फिलाल idea ग्रहक idea के official website और Vodafone ग्रहक Vodafone के official website से payments या recharges करेंगे परंतु जानकारी के लिए बत कर रही है और यह जल्दी एक website के रुप में काम करेगी दूसरा सवाल है मैं एक Vodafone करहक हूँ क्या मैं idea की website या my idea app पर अपने Vodafone नंबर के लिए रिचार्जेज या भुगदान कर सकता हूँ तो इसका जवाब है नहीं आप अभी क्रिपिया Vodafone की website या my Vodafone एप से ही रिचार्ज करें भविस में ये दोनों कमपनी द्वारा या विकल्प लाए जाएगी जो कमपनी आपको सुचित करेगी पैमेंट्स और रिचार्जेज से जुड़े तीसरा सबसे ज़्यादा पुछे जाने वाला सवाल है मेरे पास आइडिया और Vodafone दोनों नंबर पोस्ट पेड हैं क्या मैं दोनों नंबर्स के लिए कंबाइंड पैमेंट कर सकता हूँ इसका जवाब है नहीं वर्तमान में आप Vodafone और आइडिया नंबरों के साथ कंबाइंड पैमेंट्स के लिए भुगदान करने में सक्षम नहीं होंगे अभी के लिए फिलहाल आपको अपने दोनों नंबर्स के लिए अलग अलग भुगदान करने होंगे भविस्स में अगर कोई चेंजस होती है तो कंपनी आ Vodafone आइडिया लिमिटेड नई कंपनी बनने से क्या मुझे अपना नंबर चालू रखने के लिए अपने सिम कार को बदलना होगा जी नहीं आपको सेवाओं का आनंद लेने के लिए अपना सिम कार बदलने की कोई जरुरत नहीं है दूसरा सवाल क्या मेरा नंबर बदल ज जाते हैं यह अपना बेस्ट ओफर देखना चाहते हैं और आप Vodafone ग्रहक हैं तो Vodafone की official website या माई Vodafone आपको डाउ़ इप को डाउनवोड करें इसी तरह अगर आप आइडिया के ग्रहक हैं और अपना बेस्ट ओफर देखना चाहते हैं तो माई आइडिया या आइडिया की ओफिसल वेबसाइट को विजिट करें चौथा सवाल है मेरे बिल के बारे में क्या क्या यह बदल जाएगा इसका जवाब है जी नहीं आपका बिल उतना ही दिखेगा जितना आज दिखता है पांचवा सवाल है क्या ऐसी कोई नई सेवा हैं जोब मेरे लिए उपलब्द है तो इसका जवाब है हम हाली में Vodafone Idea Limited बने हैं लेकिन हम दोनों पहले से ही इस तरह से काम कर रहे हैं कि हम आपको नए प्रोडक्ट्स, नेटवर्क्स और बहतर सेवा उपलब्द कराएं आने वाले महिनों में आप नए प्रोडक्ट्स और सर्विसेस के बारे में हमसे अधिक सुनेंगे छठा सवाल है नई कंपणी के रूप में अगर मुझे ग्रहक स्यों प्रतिनिधी से संपर करने की जरूरत है तो मैं कहां कॉल करूं इसका जवाब है अगर आप Vodafone ग्रहक हैं तो वन डबल नाइन पर कॉल करें और अगर आप आईडिया ग्रहक हैं तो 12345 पर कॉल करें सात्वा सवाल है क्या मैं Vodafone के प्रोडक्ट्स या सर्विसेस आइडिया स्टोर से ले सकता हूं फिलहाल तो वरतमान में आपको Vodafone के प्रोडक्ट्स और सर्विसेस के लिए Vodaf इसके अंतरकर पहला सवाल है क्या विलाई के बाद कंपणी का नाम बदल चुका है इसका जवाब है जी हाँ आप Vodafone इंडिया और आइडिया सेलुलर एक संयुक तिकाई Vodafone आइडिया लिमिटेड के रुप में जानी जाती है दूसरा सवाल है विलाई के परिणाम स्व इसका जवाब है अब आप पुरे भारत में वाइडेस्ट नेटवर कभरेज का अनुभाव करेंगे जिसके अंतरगत आपको 4G कभरेज के साथ साथ वोल्टी के अनुगाव भी प्रदान की जाए चौथा सवाल है क्या Vodafone और आइडिया आउटले मर्ज हो जाएंगे आप क्या दोनों ब्रांडों के लिए एक कॉमन टेच पॉइंट होगा इसका जवाब है फिलहाल Vodafone और आइडिया अलग-अलग टेच पॉइंट्स के रूप में काम करेंगे एंटर्प्राइज सेक्शन में पांचवा सवाल है क्या मेरे टेरिफ ऑफर्स या बेनेफिट्स में कोई बदलाव होगी इसका जवाब है फिलहाल आपके टेरिफ और आफर्स में कोई बदलाव नहीं होगी परंतु भविस में आपको बहतर आफर्स दी जाएंगी जिससे आपको कंपनी सुचित करेंगी छाठा सवाल है क्या Vodafone और आइडिया के बीच में कॉल करना मुफ् आपको अपने आइडिया और Vodafone कनेक्शन के लिए अलग-अलग बिल दिये जाएंगी आथवा सवाल है मोजुदा कॉर्पोरेट्स फिलहाल एनी एफ्टी और आर्टी जीएस जैसे ओटो पेमेंट्स के लिए रेजिस्टर्ण है क्या नई कंपनी के आने से पुनह रेजि तो इसका जवाब है Vodafone आइडिया अब एक कंपनी है जो सभी मोजुदा कॉन्ट्रेक्ट्स के साथ पुर्ण बल में जारी रहेगा जब तक कि किसी भी समझोते में विशेश रूप से नहीं कहा जाता इस तरह से कोई भी प्रकासन की आवश्सक्ता नहीं होगी दसवा सवाल है Enterprise उत्पाद पोटफोलियों के लिए विलै क्या आर्थ है Enterprise Mobility, Fixed Line and Connectivity इसका जवाब है Enterprise Mobility, Fixed Line and Connectivity, Cloud and Sayog, Cloud Telephony, Internet of Things, Analyst, Even Security में दोनों कंपनीों के सर्वत्तम समाधान के साथ हमारा पोटफोलियो मजबूत हो जाएगा 11 सवाल है वर्तमान चैनल पाटनर के रूप में हमारे वेपार पर क्या आसर होगा तो इसका जवाब है हम जल्द ही आपको चैनल पाटनर से वाइश्ट्रक्चर पर अपडेट करेंगे वर्तमान में आप क्रिपिया अपने मोजुदा संपर्क बिंदु तक पहुँच के लि 12 सवाल है मुझे किस संपर्क करना होगा इसका जवाब है किसी भी मुद्दे के लिए आप वर्तमान रिलेशन्सिप मेनेजर से संपर्क करें एंटरप्राइज से जुड़ी 14 और आखरी सवाल है क्या जियस्टी नंबर में कोई बदला होगा इसका जवाब है जी हाँ नया इस वीडियो के माध्यम से आइडिया वोडाफोन मर्जर के बाद नई कंपनी वोडाफोन आइडिया लिमिटेड के लिए आपके द्वारा पुछे गए लगभग सारे सवालों के जवाब हमने कभर कर लिया है इसके बाद भी अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें कम अब्सक्राइब टिस चनल अव